संसनी के इस मामला उत्रप्रदेश के जनपत हमिरपूर की मौधहा कोधवाली का है जहां पर कल एक आठ वर्षे बच्ची रहसे में ढंग से सोते हुए अपने ख़र से लापता हो गई जिसके पुलिस में परिजनों ने सूचना दी थी पुलिस की जानकारी के मुताबिक बच्ची गुमोचाने को लेकर तलाश की थी लेकिन परिवार के लोगों ने बच्ची के अफ़रण की शिकायत दर्श कराई और कोई अन्होनी होनी की भी आशंका जताई थी पुलिस भी इसमें काफी खोजबीन में लगी रही लेकिन बच्ची को बचा नहीं पाए आज 22 गंटे बाद बच्ची का जला हुआ शब मोधहा के एक घर में बरामत हुआ थाना मोधहा में कल रात्री में एक घर से कुछ जलेवे अफशेश बरामत हुए थे जिसका परिक्षन फोरिंसिक फील्ड यूनिट के द्वारा करवाया गया वहां मौके पर एक संतोश नाम का विक्ती मिला था जिससे पूशताच पर उसने बताया कि एक रात्री पूर वेक आठ वर्ष ये बालिका जो गुम हो गई थी उसने उसे वहां पर लाकर उसकी गला गोट कर हत्या कर दी और उसके शब को जला दिया जो संतोश नाम का विक्ती है ये अंद विश्वासी प्रतीत हो रहा है और इसके इकवालिया बयान के आधार पर इसे गिरफ़तार कर लिया गया है और गहनता से पूशताच की जा रही है और इसमें फॉरेंसिक एविडेंस भी कलेक्ट किया जा रहा है इस समन्ने पुलिस अधिक्षक ने बताया कि अपराधी यूवक जादू टोने का काम करता था जिसका समान भी वहां से बरामत हुआ है घटना के बाद परिवार जनों का रो रो कर पुरा हाल है